Hello everyone, this is Fraz Khan and you are watching Khan study point. आज हम बात करने वाले हैं CLASS 10 का चैप्टर नंबर 6 जो कि है LIFE PROCESSES। तो इस चैप्टर में से आपके Assertion Reason BASED QUESTIONS किस टाइप के आ सकते हैं और आपको उसके आंसर किस तरीके से देने होंगे, आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, ठीक है। और आगे बढ़ने से पहले मैं इस चैप्टर का जो डिटेल वीडियो है और एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन की जो वीडियो है टॉपिक वाइज, ठीक है, न्यूट्रिशन के अलग, digestion, respiration, transportation and excretion, मैं इन सब टॉपिक पे अलग-अलग एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन की वीडियो और अलग से चैप्टर वाइज डिटेल वीडियो भी बनाकर अपलोड कर चुका हूँ। तो जिसने भी वीडियो ना देखी हो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा और आई बटन पे आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों सबसे पहले Assertion Reason BASED QUESTION करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपको ऑप्शन जो दिए होते हैं ए बी सी डी, उसमें क्या मतलब होता है इसमें, ठीक है ना। तो देखते हैं, ऑप्शन ए का मतलब होता है कि अगर आपका असर्शन और रीज़न की स्टेटमेंट जो दी गई है दोनों ठीक हैं और साथ-साथ जो रीज़न है वो करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा हो असर्शन को, तो आप ऑप्शन ए लगाते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी में लिखा होता है कि अगर आपका असर्शन और रीज़न की स्टेटमेंट दोनों ठीक हैं लेकिन रीज़न जो है वो करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, बता नहीं पा रहा है असर्शन के बारे में, तो आप ऑप्शन बी लगाते हैं। और सी में क्या लगाते हैं आप कि अगर आपका असर्शन ठीक है लेकिन रीज़न वाली स्टेटमेंट गलत होती है तो आप ऑप्शन सी पुट करते हैं। और डी में इसका ठीक उल्टा, यानी कि असर्शन गलत रीज़न ठीक, तो आप ऑप्शन डी लगाते हैं, ठीक है। तो आपको इन बातों का ध्यान देना पड़ेगा Assertion Reason BASED QUESTION को का आंसर देने के लिए, ठीक है। तो चलिए आज के पहले क्वेश्चन के पे चलते हैं। तो बच्चों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि प्लांट्स लैक एक्सक्रिएटरी ऑर्गन्स, कि प्लांट्स के अंदर एक्सक्रिएटरी ऑर्गन्स नहीं होते हैं, जो कि बिल्कुल ही सही बात है, ठीक है। प्लांट्स में एक्सक्रिएटरी ऑर्गन्स नहीं होते हैं लेकिन एक्सक्रीशन फिर भी करते हैं वो, ठीक है। रीज़न देखते हैं, plants usually absorb essential nutrients. Plants जो होते हैं आमतौर पर एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। तो ये भी स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक दी गई हैं, लेकिन ये जो रीज़न है असर्शन के बारे में कुछ नहीं बता रहा है, ठीक है, एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसमें करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि है असर्शन में कि in anaerobic respiration one of the end product is alcohol. क्या जब एनारोबिक रेस्पिरेशन होती है तो जो एक एंड प्रोडक्ट बनता है क्या उसमें से एक अल्कोहल होता है क्या? तो ये स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल ठीक है कि अल्कोहल ही होता है, जो कि आपका प्रोडक्ट होता है एनारोबिक रेस्पिरेशन में। तो अगर आपको नहीं पता कि एनारोबिक रेस्पिरेशन क्या होती है तो आप मेरी डिटेल वीडियो जाके देख सकते हैं, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है और आपको आई बटन पर ही मिल जाएगी, ठीक है। रीज़न देखते हैं। तो यहाँ पर आपकी क्या है, जो असर्शन है बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट दी गई कि अल्कोहल जो होता है एंड प्रोडक्ट होता है एनारोबिक रेस्पिरेशन में। रीज़न देखते हैं, there is an incomplete breakdown of glucose, क्योंकि यहाँ बताया गया कि एनारोबिक रेस्पिरेशन में इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन होता है ग्लूकोज का, इसी वजह से क्या होता है, अल्कोहल आपका बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, आपकी दोनों स्टेटमेंट ठीक हो रही हैं, ठीक है, ये भी ठीक है और ये भी ठीक है। तो यहाँ और ये जो रीज़न है, ये रीज़न इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट ठीक हैं और रीज़न ने असर्शन को एक्सप्लेन भी करा है इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि है in plants there is no need of specialised respiratory organs. यहाँ बोला गया कि प्लांट्स में स्पेशलाइज्ड रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जो कि बिल्कुल सही बात है, ठीक है। प्लांट्स को हमारी बॉडी की तरह ही स्पेशलाइज्ड रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। रीजन देखते हैं, plants do not have great demands of gaseous exchange. यहाँ बोला है कि प्लांट को कोई भी गैसियस एक्सचेंज की ग्रेट डिमांड नहीं होती है, ठीक है ना, जो कि स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट ठीक है। और यहाँ पर आप आपने ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको दिखाई देगा कि जो रीज़न है, रीज़न एक्सप्लेन भी कर रहा है कि प्लांट में स्पेशलाइज्ड रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स क्यों नहीं होते, क्योंकि हाई डिमांड नहीं होती ना गैसेस एक्सचेंज की, इसी वजह से, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट ठीक भी है और एक्सप्लेन भी कर रहा है रीज़न असर्शन को, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर इसमें भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि है bile is essential for digestion of lipids. क्या जो आपका बाइल निकलता है, बाइल कहाँ से निकलता है, बाइल जूस आपका निकलता है लिवर में से, यानी कि यकृत में से। क्या वो एसेंशियल होता है फैट सॉरी लिपिड्स के डाइजेशन में? तो कि बिल्कुल सही बात है, ज़रूरी होता है ये लिपिड्स के डाइजेशन में, तो ये आपकी स्टेटमेंट है। रीज़न देखते हैं, बाइल जूस कंटेन्स एंजाइम। यहाँ बोला गया है कि जो बाइल जूस आपका होता है उसमें क्या हो, एंजाइम होते हैं, बिल्कुल स्टेटमेंट करेक्ट ये नहीं है, ठीक है। बाइल जूस में एंजाइम नहीं होता है, ठीक है। आपका जो पेनक्रिएटिक एंजाइम सॉरी जो आपका पेनक्रिएटिक जूस होता है उसमें आपके एंजाइम होते हैं, ना कि बाइल जूस में, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका ये है बिल्कुल रॉन्ग स्टेटमेंट दी गई है, ठीक है। तो अगर आपकी assertion reason में से एक भी स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाती है तो आपको आंसर बता पाना और ज़रा आसान हो जाता है। तो इस केस में आपका आंसर सी हो जाएगा, क्योंकि इसमें असर्शन गलत सी सही है और रीज़न आपका गलत है, इस वजह से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि है carbohydrate digestion mainly takes place in small intestine, कि कार्बोहाइड्रेट का जो डाइजेशन होता है वो मेनली कहाँ पर होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक है, ठीक है, कि जो, आ, जो मेन जो डाइजेशन होता है कार्बोहाइड्रेट का वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होता है, ठीक है। रीजन देखते हैं, pancreatic juice contains the enzyme lactase. क्या पेनक्रिएटिक जूस में लैक्टेज नाम का कोई एंजाइम होता है क्या? नहीं, लैक्टेज नाम का कोई एंजाइम नहीं होता है, ठीक है ना। तो ये आपका स्टेटमेंट गलत हो गया है, तो इसलिए यहाँ पर भी आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, जो कि है aerobic respiration requires less energy as compare to anaerobic respiration. यहाँ बोला गया है कि जो एरोबिक रेस्पिरेशन में कम एनर्जी चाहिए होती है अगर उसे कंपेयर करें एनारोबिक रेस्पिरेशन के कंपैरिजन में, तो ये स्टेटमेंट आपके रॉन्ग है, क्योंकि एरोबिक रेस्पिरेशन में एनर्जी ज़्यादा चाहिए होती है और एनारोबिक में कम, इसलिए स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो गई। रीज़न देखते हैं, mitochondria is the power of the cell, कि माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है वो पावर ऑफ द सेल होता है, बिल्कुल सही बात है, ये आपने नाइन्थ क्लास में ही पढ़ा होगा और टेंथ क्लास में पढ़ा ही पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी असर्शन गलत है, रीज़न ठीक है, तो इस केस में आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि है arteries are thick walled and elastic in nature. क्या जो आर्टरीज होती हैं उनकी जो वॉल्स थिक वॉल्स होती हैं क्या, और जो इलास्टिक होती है नेचर में क्या? बिल्कुल सही बात है कि आर्टरीज यानी कि धमनी जो होती है वो उनकी मोटी मोटी भित्तियाँ होती हैं और लचीली होती हैं, इलास्टिक होती है नेचर में, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। रीजन देखते हैं, arteries have to transport blood away from the heart. क्या आर्टरीज का काम ब्लड को हार्ट से, ठीक है, दूर ले जाना होता है क्या बाकी और दूसरे पार्टों में? तो ये स्टेटमेंट भी आपका करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है ना। अब देख, हमें देखना है क्या ये रीज़न एक्सप्लेन कर रहा है क्या असर्शन को, तो ये जो रीज़न है एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है असर्शन को, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोबारा से, ठीक है, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट ठीक है लेकिन रीज़न ने एक्सप्लेन नहीं करा, इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि है human heart is four chambered. क्या हमारा जो मानव हृदय होता है ह्यूमन हार्ट, क्या वो फोर चेम्बर्ड होता है? बिल्कुल सही बात है, फोर चेम्बर्ड ही होता है। ये तो आपने बहुत पहले पढ़ा, पढ़ा होगा छोटी क्लासों में भी कि फोर चेम्बर्ड होता है, सही बात है। रीजन देखते हैं, vena cava is the only artery that supplies deoxygenated blood to the heart. क्या वेना कावा इकलौती ऐसी आर्टरी यानी धमनी होती है जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को पहुंचाती है हार्ट तक। तो ये आपका स्टेटमेंट गलत हो गया है बेटा। अगर आपने ध्यान दिया होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है वेना कावा और यहाँ पर लिखा हुआ है ये आर्टरी, तो आर्टरी तो होती ही नहीं है, पहली बात ये। वेना कावा एक हमारी वेन का नाम है जो कि हमारी सबसे बड़ी वेन होती है ह्यूमन बॉडी की, तो यहाँ पर आर्टरी है इसलिए, इसलिए जो है आपकी स्टेटमेंट ये रॉन्ग हो गई, ठीक है ना। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग, इसलिए आपका आंसर क्या बन जाएगा, आपका आंसर बन जाएगा एट क्वेश्चन का सी, क्योंकि असर्शन ठीक रीजन गलत इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Energy is required to carry out different life processes. Energy की ज़रूरत होती है अलग अलग लाइफ प्रोसेसेस करने के लिए, तो ये बिल्कुल सही बात है। एनर्जी तो हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को चाहिए ही चाहिए होती है, चाहे वो कुछ भी काम कर रहा हो अपनी लाइफ में, ठीक है। रीजन देखते हैं, energy is obtained in the form of ATP in the mitochondria. यहाँ बोला गया है कि जो एनर्जी होती है वो एटीपी की फॉर्म में मिलती है माइटोकॉन्ड्रिया में, जो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे तो आपकी दोनों स्टेटमेंट ठीक है। और अगर आपको नहीं पता कि एटीपी की फुल फॉर्म क्या होती है तो आपको बता दूँ कि एटीपी की फुल फॉर्म होती है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जो कि एनर्जी की एक यूनिट होती है। तो यहाँ पर आपकी दोनों स्टेटमेंट ठीक है। और लेकिन यहाँ पर जो क्या है रीज़न क्या है, क्या रीज़न असर्शन को एक्सप्लेन कर रहा है क्या? तो हाँ बिल्कुल, रीज़न जो है असर्शन को एक्सप्लेन भी कर रहा है, ठीक है, जो कि तो इसलिए आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि है आपका rings of cartilage are present in the throat. क्या जो आपकी अस्थि के वलय होते हैं, यानी कि रिंग्स ऑफ कार्टिलेज होती हैं, रिंग बनी होती हैं आपकी, क्या वो प्रेजेंट होती है थ्रॉट में? तो ये आपका बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, थ्रॉट में प्रेजेंट होती हैं, तो करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। रीजन देखते हैं अब, these ensure that the air passage does not collapse. और ये क्या है, ये इस बात का ध्यान रखती है कि जो एयर पासेज, जो हमारी एयर लगातार फ्लो हो रही है ना फूड विंड पाइप से, वो कोलैप्स ना करे। तो ये आपकी स्टेटमेंट भी करेक्ट है, ठीक है। इसका यही काम होता है कि इंश्योर करे कि ये जो कोलैप्स ना करे, ठीक है, एयर पासेज के टाइम पे। तो ये आपकी दोनों स्टेटमेंट ठीक हैं। और ये क्या है, रीजन एक्सप्लेन भी कर रहा है असर्शन को। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा option number A is correct. Next question पे चलते हैं अब हम, जो कि है असर्शन आपको दिया गया कि pyruvate is a six carbon molecule. क्या जो पायरुवेट होता है क्या वो आपका सिक्स कार्बन वाला मॉलिक्यूल होता है? तो बिल्कुल नहीं, सिक्स कार्बन वाला तो आपका ग्लूकोज होता है और ये होता है आपका थ्री कार्बन वाला, इसलिए आपकी स्टेटमेंट ये रॉन्ग हो गई है, ठीक है। तो अगर आपकी असर्शन रॉन्ग हो जाती है तो आपके लिए आंसर बताना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है, क्योंकि इस केस में आपका आंसर सिर्फ एक ऑप्शन नंबर डी ही बचता है आपका, ठीक है, क्योंकि असर्शन सिर्फ ऑप्शन डी में ही गलत दी गई होती है इसी वजह से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बिना किसी देरी के, जो कि है असर्शन आपको दिया गया है molecular movements are needed for life. क्या मॉलिक्यूलर मूवमेंट ज़रूरी होती है, नहीं चाहिए होती है क्या लाइफ के लिए, जीवन के लिए? तो ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है, चाहिए होती है।
रीजन देखते हैं, body structures made up of these molecules need continuous repair and maintenance. कि जो हमारा बॉडी स्ट्रक्चर जिस चीज़ का बना होता है, जिन मॉलिक्यूल्स का बना होता है, क्या इनको ज़रूरत होती है लगातार रिपेयर और मेंटेनेंस की? तो जी हाँ, बिल्कुल ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो इसलिए आपका असर्शन भी ठीक है, रीज़न भी ठीक है, और ये जो आपका रीज़न है करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है, ठीक है, कि मूवमेंट क्यों ज़रूरी है, इसी वजह से, ताकि रिपेयर और मेंटेनेंस हो सके। इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम, जो कि है diffusion does not meet high energy requirements of multi cellular organisms. यहाँ पर आपको बताया गया कि जो डिफ्यूजन होती है वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में जो एनर्जी की हाई डिमांड होती है उसको पूरा नहीं कर पाती। तो ये बिल्कुल आपकी स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। रीजन देखते हैं, diffusion is a fast process but occurs at the surface of the body. क्या डिफ्यूजन एक बहुत तेज चलने वाली प्रोसेस है जो कहाँ होती है? Surface of the body, body के सरफेस पे। तो ये आपकी रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका रीजन गलत हो चुका है। तो इस केस में आपका आंसर क्या हो जाएगा? या इस केस में आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि इस बार रीजन गलत है, ठीक है। और जब रीजन गलत होगा तो आपका आंसर ऑप्शन सी ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि है the opening and closing of the pores is a function of the guard cell. क्या जो पोर्स होते हैं ना, किसके? स्टोमेटा के पोर्स, गार्ड सेल के पोर्स, सॉरी, क्या वो ओपन और जो क्लोज जो होते रहते हैं, क्या वो फंक्शन होता है गार्ड सेल का? क्या बिल्कुल सही बात है, ये फंक्शन ही होता है गार्ड सेल का, ओपन और क्लोज होना। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। रीजन देखते हैं, stomatal pores are the site for the exchange of gases by diffusion. क्या जो आपके स्टोमेटल पोर्स होते हैं, क्या वो साइट होते हैं गैसेस के एक्सचेंज होने के लिए डिफ्यूजन के, डिफ्यूजन के द्वारा? तो ये स्टेटमेंट भी आपकी सही स्टेटमेंट है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो रीज़न है वो रीज़न करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है असर्शन को, इसलिए यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि है the purpose of making urine is to filter out undigested food from the intestine. यहाँ पर आपको बोला गया है कि जब जो यूरिन बनने का जो पर्पज़ क्या होता है, सिर्फ अनडाइजेस्टेड फूड को इंटेस्टाइन से आ, फिल्टर कर देना होता है। तो ये आपका ऑब्वियसली रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है, रॉन्ग स्टेटमेंट, क्योंकि यूरिन का पर्पज़ अनडाइजेस्टेड फूड को फिल्टर करना नहीं होता है इंटेस्टाइन से। यूरिन का फंक्शन होता है जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स बने हैं बॉडी में उसको ब्लड से फ्लश आउट कर देना, ठीक है ना, रिमूव कर देना फिल्टर करके। तो यहाँ पर आपका असर्शन गलत हो चुका है। तो असर्शन गलत होने की वजह से आपका ऑटोमेटिकली आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा, क्योंकि यहाँ पर आपका ऑप्शन रीजन दिया गया वो दिया है kidney filters the waste and produce urine. Kidney जो होता है फिल्टर करता है वेस्ट को और यूरिन बनाता है। तो ये स्टेटमेंट आपके ठीक है, इसलिए भी क्या किसी तरीके नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है असर्शन में the inner lining of the small intestine has numerous finger like projections called villi. क्या, आ, जो स्मॉल इंटेस्टाइन की इनर लाइनिंग होती है वहाँ पर बहुत सारी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है जिसको हम विलाई बोलते हैं। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होती हैं बहुत सारी जिसे हम विलाई बोलते हैं। रीजन देखते हैं, the villi increase the surface area for absorption. क्या जो विलाई होती है वो सरफेस एरिया को, अ, जो एब्जॉर्प्शन का सरफेस एरिया होता है उसको इंक्रीज कर देती हैं क्या? तो जी हाँ, बिल्कुल इंक्रीज कर देती हैं, इसलिए रीज़न भी आपका ठीक है। और ये रीज़न जो है एक्सप्लेन भी कर रहा है कि विलाई क्या काम करेगा, सरफेस एरिया को इंक्रीज कर देगा, इसलिए यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है in human beings the respiratory pigments pigment is haemoglobin. क्या इंसानों में जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है क्या वो हीमोग्लोबिन होता है? बिल्कुल सही बात है, हीमोग्लोबिन को ही हम रेस्पिरेटरी पिगमेंट के नाम से जानते हैं, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर जो असर्शन है ये बिल्कुल ठीक है। रीजन देखते हैं, it is a type of protein which has high affinity carbon dioxide. क्या ये एक तरह का प्रोटीन होता है जिसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड होता है। तो यहाँ पर जो आपका ये रीज़न दिया गया है बिल्कुल रॉन्ग दिया गया है, ठीक है, ऐसा नहीं होता है, इसलिए आपका असर्शन ठीक है, रीज़न गलत है, तो इसलिए आपका आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन सी आपका करेक्ट से आंसर बन जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है the plants store some of the waste products in their body parts. क्या जो प्लांट होते हैं कुछ वेस्ट प्रोडक्ट्स को अपने बॉडी पार्ट्स में स्टोर करके रखते हैं क्या? बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ऐसा होता है। ठीक है, आपने पढ़ा होगा कि जो प्लांट होते हैं अपने ओल्ड जाइलम जो होते हैं उसमें भी चीज़ों को स्टोर करके रख लेते हैं, वैक्यूल्स में भी स्टोर करके रखते हैं, चलिए इसलिए यहाँ पर आपकी स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, ये ऐसा होता है। रीजन देखते हैं, raphides are the solid waste products of plants. क्या जो रेफाइड्स होता है वो सॉलिड वेस्ट प्रोडक्ट होता है क्या प्लांट का? तो यहाँ पर जो आपका रीज़न दिया गया है बिल्कुल सही है, सॉलिड वेस्ट प्रोडक्ट होता है ये, ठीक है, लेकिन यहाँ पर रीज़न ने असर्शन को एक्सप्लेन नहीं करा है, इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है the movements of water and dissolved salt in xylem is always upward. क्या जो मूवमेंट होगी वाटर की और डिजॉल्व सॉल्ट की जाइलम में, क्या वो हमेशा अपवर्ड ही होगी? बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जो जाइलम होता है वाटर को मैंने तो कहाँ से लाता है, सॉइल से लाता है, सॉइल होती है नीचे की तरफ, बाकी सब पार्ट कहाँ होते हैं, अब ऊपर की तरफ होते हैं, इसलिए डायरेक्शन जो रहेगी वो अपवर्ड ही हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी ये स्टेटमेंट ठीक दी गई है। रीजन देखते हैं, the upward movement of the water is due to the low pressure created by the transpiration. यहाँ आपको बताया गया है कि जो अपवर्ड मूवमेंट होता है वाटर का वो इस वजह से होता है क्योंकि ट्रांसपिरेशन ने प्रेशर लो कर दिया होता है, इस वजह से। बिल्कुल सही बात है, इसी वजह से अब मूवमेंट जो होता है अपवर्ड हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, रीज़न ने एक्सप्लेन भी कर दिया है असर्शन की अपवर्ड क्यों होता है, इसी वजह से होता है, इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है photosynthesis take place in green parts of the plant. क्या फोटोसिंथेसिस प्लांट्स के ग्रीन पार्ट्स में होती है? बिल्कुल सही बात है, जो जो पार्ट हरा होगा उसी जगह पर फोटोसिंथेसिस होगी, यानी कि स्टेटमेंट ठीक है। रीजन देखते हैं, photosynthesis always take place in leaves. क्या फोटोसिंथेसिस हमेशा लीव्स में ही होती है क्या? तो दी बिल्कुल नहीं, हमेशा लीव्स में नहीं होती है, ठीक है। यहाँ क्योंकि आप ऊपर आपने पढ़ लिया अभी स्टेट असर्शन में कि फोटोसिंथेसिस पौधे के हरे पार्ट में होती है। अब वो हरा हरा पार्ट चाहे कोई सा भी हो, वहाँ पर आपकी फोटोसिंथेसिस हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर आपकी जो है ये रीज़न रॉन्ग है, और जब आपका रीज़न रॉन्ग होता है तो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है the average number of heart beat in a person of a person at is at rest is about 80 per minute. यहाँ आपको बोला गया है कि जो हार्ट बीट का जो एवरेज नंबर होता है किसी पर्सन में, अगर वो रेस्ट की रेस्ट में रेस्ट की फॉर्म में है तो वो 80 पर मिनट होता है। तो ये बिल्कुल रॉन्ग है, ठीक है, 80 नहीं होता है। तो यहाँ पर आपकी रॉन्ग स्टेटमेंट हो गई है। नेक्स्ट रीजन देखते हैं, one contraction and relaxation of the heart constitute a complete heart beat. क्या जब हार्ट में एक पूरा रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा तो क्या उसको हम बोलते हैं हार्ट बीट? बिल्कुल सही बात है, तो इसी को बोलते हैं हम हार्ट बीट, ठीक है। तो यहाँ पर आपका असर्शन गलत हो चुका है, रीजन ठीक हो चुका है, तो यहाँ पर आपका आंसर डी बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है असर्शन में कि ureters are the tube which carry urine from kidney to the bladder. कि जो यूरेटर्स होते हैं वो ट्यूब्स होती हैं जो कि यूरिन को किडनी से ब्लेडर तक ले जाती हैं। तो ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट स्टेटमेंट दिया गया है, ठीक है। ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर ही होते हैं जो कि यूरिन को पहुंचाते हैं किडनी से कहाँ तक, ब्लेडर तक, ठीक है। रीजन देखते हैं, urine is stored in the urethra. क्या यूरिन जो होता है यूरेथ्रा में स्टोर होता है? बिल्कुल नहीं। अभी हमने पढ़ा कि ब्लेडर में इकट्ठा होता है, यूरेथ्रा से तो बस उसे हम फ्लश आउट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका का जो है असर्शन आपका ठीक हो चुका है, रीजन आपका रॉन्ग हो चुका है। तो इस केस में आपका आंसर क्या बन जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम, जो कि है असर्शन में कि ventricles have thick walls than auricles. क्या जो वेंट्रिकल्स होते हैं, क्या उनकी जो वॉल्स होती हैं वो ऑरिकल्स से ज़्यादा थिक होती हैं? तो यहाँ पर जो आपका स्टेटमेंट है बिल्कुल ठीक है, ज़्यादा चौड़ी होती हैं, ठीक है। स्टेटमेंट लगा रहे हैं हमने टिक। रीजन देखते हैं, ventricles have to pump blood into various organs with great pressure. क्या वेंट्रिकल्स का, वेंट्रिकल्स क्या करती हैं, ब्लड को पंप कर देती हैं अलग-अलग ऑर्गेन्स में एक ग्रेट प्रेशर के साथ में। तो ये स्टेटमेंट भी आपका बिल्कुल सही है। और अगर आप यहाँ पे ध्यान देंगे कि यहाँ पर रीज़न ने असर्शन को एक्सप्लेन भी करा है कि वेंट्रिकल की मोटी मोटी वॉल्स क्यों होती हैं, ताकि वेंट्रिकल क्या है अलग अलग बॉडी ऑर्गन्स में ग्रेट प्रेशर के साथ में ब्लड को पंप कर सकें, इसलिए। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है कि capillaries are the thinnest blood vessels. क्या कैपिलरीज सबसे ज़्यादा पतली ब्लड वेजल्स होती हैं? तो ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है, सबसे पतली ब्लड वेजल्स जो होती हैं वो यही होती हैं। रीज़न देखते हैं, capillaries connect the branches of arteries and veins. क्या कैपिलरीज जो होती हैं जुड़ी हुई होती हैं आर्टरीज और वेन्स की ब्रांचेस से? तो ये आपका स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। ठीक है, तो ये दोनों स्टेटमेंट आपके ठीक हो चुकी हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में रीज़न ने असर्शन को एक्सप्लेन नहीं करा है, तो इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है blood takes up oxygen from the alveolar air and releases C O two during exchange. यहाँ पर आपको बोला गया है कि ब्लड जो होता है ऑक्सीजन को ले लेता है एल्वोलर एयर से एंड रिलीज करता है सी ओ टू ड्यूरिंग एक्सचेंज। ठीक है, ठीक है, एक्सचेंज के दौरान सी ओ टू को रिलीज कर देता है। तो ये आपका स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही दिया गया है। ठीक है, ऐसा ही होता है। रीज़न देखते हैं अब हम कि the contraction of O is more in alveolar, O मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन है, ठीक है ना। क्या जो कॉन्ट्रैक्शन होता है ऑक्सीजन का वो ज़्यादा होता है एल्वोलर एयर में, तो ये भी स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है, ज़्यादा होता है। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है, रीज़न ने एक्सप्लेन नहीं करा है असर्शन को, तो इस केस में आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा दोबारा से आपका आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम, जो कि है the large intestine is the largest part of the alimentary canal. क्या जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है वो एलिमेंट्री कैनाल का सबसे ज़्यादा बड़ा हिस्सा होता है? तो जी रॉन्ग, ये सबसे बड़ा हिस्सा नहीं होता है। ठीक है, रीजन देखते हैं, tiger has a shorter small intestine than herbivores. क्या टाइगर का जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है वो छोटा होता है क्या हर्बीवोर्स के कंपैरिजन में? तो ये आपका स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। ठीक है, कि जो जितने भी हर्बीवोर्स होते हैं ना, घास फूस खाने वाले, प्लांट प्रोडक्ट्स खाने वाले एनिमल्स, उनकी जो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है वो ज़्यादा लंबी होती है। ठीक है, as compare to lion tiger, मतलब जो कार्निवोर के कंपैरिजन में। ठीक है, तो यहाँ पर आपका असर्शन गलत है, रीज़न ठीक है, इसलिए आपका आंसर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम, जो कि है most of the living organisms carry out aerobic respiration. कि ज़्यादातर जो आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं, जो बिल्कुल सही बात है, ज़्यादातर लिविंग ऑर्गेनिज्म एरोबिक रेस्पिरेशन ही करते हैं। ठीक है, रीज़न देखते हैं, mitochondria the site of aerobic respiration in the cell. क्या माइटोकॉन्ड्रिया ही वही जगह होती है जहाँ पर एरोबिक रेस्पिरेशन हो रहा होता है या होता है? तो जी हाँ, बिल्कुल सही बात है, यही वो जगह होती है जहाँ पर एरोबिक रेस्पिरेशन होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपके दोनों स्टेटमेंट ठीक हैं, लेकिन रीज़न ने यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं करा है असर्शन को, इसलिए आपका आपका ऑप्शन हो जाएगा option number B is correct. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है the Bowman's capsule and the tubule together make a nephron. क्या बोमन्स कैप्सूल और जो ट्यूब्यूल्स होते हैं, नलिका जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, क्या वो मिलकर नेफ्रॉन बनाते हैं? तो यहाँ पर आपका ये स्टेटमेंट ठीक है। ठीक है, इन्हीं से मिलकर बनता है आपका नेफ्रॉन। तो यानी कि आप जो बोमन्स कैप्सूल है ये नेफ्रॉन का ही पार्ट है, और नेफ्रॉन क्या होता है? नेफ्रॉन एक किडनी की फंक्शनल यूनिट होती है ये। ठीक है, तो ये आपका स्टेटमेंट ठीक है। रीजन देखते हैं कि the function of tubule is to allow the selective reabsorption of substance like glucose, amino acids, urea, salts and water into the blood. कि जो फंक्शन होता है ट्यूब्यूल का वो ये होता है कि अलाउ कर देना रीएब्जॉर्प्शन का। ठीक है, जिस जिन जिन सब्सटेंस का रीएब्जॉर्प्शन हो सकता है, जैसे कि ग्लूकोज हो गया, अमीनो एसिड्स हो गया, यूरिया हो गया, सॉल्ट और वाटर हो गया, इनटू the capillaries, capillaries में। इसका काम ये होता है क्या? तो जी बिल्कुल नहीं, यहाँ पर इसका काम ये नहीं होता है। ठीक है, इसलिए यहाँ पर आपका ये स्टेटमेंट जो है ये हो जाएगा रॉन्ग, इसलिए आपका आंसर क्या बन जाएगा? आप यहाँ पर आपका आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि यहाँ पर आपका असर्शन ठीक था, रीजन गलत था, इसलिए आपका option number C is correct. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है pancreatic juice digest starch, protein and fat. क्या पेनक्रिएटिक जूस जो होता है, जो कि पेनक्रियास से निकलता है, अग्नाशय से निकलता है, क्या वो स्टार्च, प्रोटीन और फैट को डाइजेस्ट करता है? तो जी बिल्कुल सही बात है, यही डाइजेस्ट करता है हमारे स्टार्च, प्रोटीन और फैट्स को। कहाँ पर डाइजेस्ट करता है ये? स्मॉल इंटेस्टाइन में, आखिरी बार। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। रीजन देखते हैं, pancreatic juice contain digestive enzymes like pancreatic amylase, trypsin and lipase. क्या पेनक्रिएटिक जूस में एंजाइम्स होते हैं जैसे कि एमिलेज हो गया, ट्रिप्सिन हो गया, लाइपेज हो गया? तो जी हाँ बिल्कुल, यही तीन इसमें एंजाइम होते हैं। ठीक है, तो ये भी स्टेटमेंट आपका बिल्कुल ठीक हो गया है। ठीक है, और ये रीज़न जो है एक्सप्लेन भी कर रहा है, ठीक है, असर्शन को, क्योंकि यही तीन एंजाइम जो होते हैं वो स्टार्च, प्रोटीन और फैट को डाइजेस्ट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है असर्शन में the accumulation of lactic acid in the muscles causes muscle cramp. क्या जो हमारी मसल्स में लैक्टिक एसिड बनता है, क्या इसी की वजह से मसल्स में क्रैम्प आता है क्या? तो ये बिल्कुल सही बात है, लैक्टिक एसिड बनने की वजह से ही मसल्स में क्रैम्प आता है, जो कि ज़्यादातर खिलाड़ियों में यानी कि स्पोर्ट्समैन में देखने को मिलता है। रीज़न देखते हैं, during vigorous physical exercise leg muscles respire anaerobically. कि जब हम बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं ना, तो लेग जो होता है वो अनएरोबिकली रेस्पायर करने लग जाता है। तो जी हाँ बिल्कुल सही बात है, अनएरोबिकली रेस्पायर करने लग जाता है जब हम बहुत ही ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, ठीक है ना, जैसे कि खेल वगैरह किस क्रिकेट होता है, फुटबॉल वगैरह में इसमें, तो इसलिए क्या होता है, मसल की जो मस, लेग्स की जो मसल्स होती हैं वो अनएरोबिकली रेस्पिरेशन करना शुरू कर देती हैं, इसलिए वहाँ बनता है आपका लैक्टिक एसिड और इसलिए वहाँ पर आपका क्रैम्प आ जाता है। तो यानी कि आपके दोनों स्टेटमेंट ठीक हैं और रीज़न जो है करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है असर्शन को कि क्रैम्प क्यों आता है, इस वजह से आता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि है phloem helps in translocation of food from the leaves. क्या फ्लोएम जो होता है लीव से फूड के ट्रांसलोकेशन में हेल्प करता है? तो जी बिल्कुल सही बात है, हेल्प करता है। ठीक है, ट्रांसलोकेशन क्या होता है, फूड मटेरियल का लीफ से प्लांट के अलग अलग पार्ट तक ट्रांसपोर्ट हो जाना या पहुंच जाना। ठीक है, सही स्टेटमेंट है ये। रीजन देखते हैं, Phloem provides mechanical support to plant. क्या फ्लोएम प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट सपोर्ट देता है क्या? तो जी नहीं, ये मैकेनिकल सपोर्ट नहीं देता, इसका काम सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन का होता है फूड मटेरियल का। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट, क्योंकि असर्शन ठीक है, रीजन गलत है इसलिए। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं आज के हमारे, जो कि दिया गया है trachea does not collapse when there is no air in it. कि ट्रैकिया जो होता है वो कोलैप्स नहीं करेगा जब उसके अंदर कोई भी एयर नहीं होगी। बिल्कुल सही बात है, जब कोई एयर नहीं होगी ही नहीं तो कोलैप्स होने की बात ही नहीं आएगी। रीजन देखते हैं, ट्रैकिया सपोर्टेड बाय कार्टिलेज। क्या ट्रैकिया को कार्टिलेज ने सपोर्ट करके रखा हुआ है कि वो कोलैप्स ना करे? बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर आपका रीज़न भी ठीक हो गया और यहाँ पर रीज़न जो है एक्सप्लेन भी कर रहा है असर्शन को, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, हमारा आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then take care, bye bye.